पूरा प्लानिक बना लेकि आज मारना इनको कुछ भिहारत में करके अपने अपने च्छत पर पूरा इट लेके चग गये थे इट और जो युवत है हमारी इतने वह तलवाल वार बल्ली उली धर के घुम रहे थे वही पर और लोग चिलाए कि तुम्हारे हिंदू को मार रहे दम है तो आजाओ बचाने के लिए मेरे भाई को एक महिला घर से निकली और डंडे से मारा फिर बेहो स्टैप से हो गया महिला ने मारा महिला ने मारा दो तिन जन लड़काई से चाकु धर कर जाए जाए और मार दिशते मेरे फिर भी जान तरी सरफ हम फिर महिला ना तीरत- जब यह जगड़ा होने लगा तो पूलिस कर्मचारी क्या कर रहे थे उस समय उनके सपोर्ट कर रहे थे कि मारो इनको मारो कर अबुलियंस आई से सर पूलिस वाले भसला लेकेगी सर मोर भाई सड़क मा पड़िस ओल लेक लेगी सर चेहरे से पहचानता नाम नहीं जानता सर क्या मांग करें उनको क्या सजा मिलने चाहिए थे फासी मिलना चाहिए सर यह दंगा रुकेगा नहीं जब तक उनको फासी नहीं जानता पूलिस मां सपोर्ट करतना उमान तो जाहिज है सुधीर एक्सरे एंड डेग्नोस्टिक टेक्नीक नहीं भरोसा पुराना एडवांस एमराई, मल्टी स्लाइस सिटे स्कैन, डिजिटल एक्सरे, 5D एंड 4D कलर अल्ट्रा सुनुग्रापी, सुधीर एक्सरे एंड टेक्नोस्टिक नमस्कार दर्श को मैं हूँ प्रसांत कुस्वा और आप देखना शुरू कर चुके हैं तीरंदास पुलिस की बेरिगेटिंग लगी हुई है, यहां पर आप सड़क पर देख पाएंगे, यह जो दिखरा पत्थर के आपको टुगडे नजर आएंगे, यही वो जगहा है जहां पर कल दंगा हुआ, जिसमें भुनेस्वर साहु जो की 23 वर्स के थे, उनकी मृत्यू हो गई है और आपको बता दें कि यह जो विवाद था, बहुत छोटा सा था, दो समुदाय के जो बच्चे थे, उनके बीच में आपस में साइकल का थोड़ा सा टकर हुई, उससे जगड़ा बढ़ा, उसके बाद वो जगड़ा परिवारों में बदला, और परिवार से बढ़ करके व हम आपको दोनों ही समुदाय से बात करने का प्रयास करेंगा और बताएंगे की पूरी कहानी क्या थी, उनकी की जभानी सुनने का प्रयास करते हैं, इस दंगे में जो हम बता रहे थे हैं, उसमें बोल सकते हैं, जो मृत यही इनसान की मौत हुई भूनेसवर, साहु नाम थ उनकी बुवा आज हमारे साथ हैं क्या कुछ हुआ उनके परिवार की हम इन से जानने का प्रयास करते हैं आपको क्या पता है कि कल क्या क्या हुआ था एक बार आप बताते अब सुबा से तो मेरे भतिजा ड्यूटी चला गया था अपना रोजी मजदूरी में जो मिले तक है भ अच्छे एक साथ लड़ना भीड़ना उन लोग दूसरे समाज के लोग फिर अब इधर साहु समाज वाले लोग ने क्यों कर रहे करके पुलीस को भी बुला लिये थे इतला कर रहे थे बैठक करेंगे पुलिस्य Hadi समाज समाज वाले लोग ने अपने हांँ आप में कुछ नहीं करेंगे इन लोग बताएंगे करके बुला ही रहेथे तब ही इधर से और जाया कि इन लोग को मार रहे हैं खोलो खोलो गेट करके किसी गेट को खड़ा रहेथे तो सब गामौ बले لوग कठ़ा हो कुछ लोग को बुलाने के लिए उन लोग आवाज लगा रहे थे मारने के लिए मतलब किसी और के घर पे वह आवाज कर रहे थे कि आ जाओ तब अपने साहु समाज के लिए लोग आगे निकले थे सब कि लोग तो वहां पर ना कि बाकी लोग को तो कुछ-कुछ बड़े लोग बच्चे लोग को पीछे हटो-हटो यूट पत्थर मार रहे लग जाए लग जाए कुछ-कुछ को पीछे भगा रहे थे और कुछ को उन लोग पकड़के दबोच के पूरा दबा दबाक माटडा जो सब मिला माबाप को सब को रोग दिये थे कि पुलीस वाले है पुलीस वाले है पुलीस वाले लोग चौक पर रहा होगा फिर वह होने बाद आया पुलीस वाले फिर भी हाथ लगाने नहीं दे रहा थे पुलीस वाले को भी चोंट लग गए उसको भी एडिमिट किये हैं जब ये जब घटना करम हुआ आपका कहना है ये साइकल वाला जो बच्चों का विवाद है वो क्या विवाद था ये थोड़ा वसा बताए कि कैसे ये जगडे का रूप लिया कब हुआ था बच्चों का साइकल वाला कलीच हुआ था कलीच तो हुआ था बोलते हैं बच्चों चोटे बच्चे को मजाक में मारे या किस चीज में मारे तो उधर के लोग मारे उधर के ही बच्चे यह होंगे जिनोंने मारे तो इधर इन लोग बोले होंगे मैं समाज को बुलवा रही हूँ ना बच्चे क मारें मेरें मारें हो तो वाले इधर गट्था हो रहे थे और इधर अवाज लगा दिये तो इधर आ गए जैसे समाज वाली एक तरफ गट्था हुए दूसरे समूधाय ने अवाज लगाया कि हम मार रहे बचाना है तो आ जब तब बाकी लोग जा करके वहां गये और जब गये तो फिर उन लोगों ने किस किस चीज से मतलब उन लोग ने आप लोग का कहना पहले से तयार थे मारने को तो क्या हथियार अपने पास रखे थे पता है कि इट पत्थर रखे थे और कुछ लखियां भी रखे थे डंडा वगेरा बोल रहे थे कुछ चूरी वगेरा भी रखे थे चूरी लगा था लड़के को चाकु पड़ा था यह जब घटना हुआ उसके कितने देर के बाद पुलिस यहां पर पहुंची थी और उसके बाद और भी ज्यादा जगड़ा फिर इनके मौत जब हो गई फिर सब महल सांत हुआ थे या औ पूरा तो लोग बस अलग अलग कर दिये थे इधर वाले को इधर और उधर वाले को धर भुनेस्वर जो साहु है उनके लाव और किसी को चोट लगा है क्या आपके इस समद्वाइक लोग को बहुत लोग को लगा है वो लास्ट मुमकान है ना उनके दोजों तीनों कहीं कहीं पर यहां पर कटा है यहां पर कटा है एक लड़के कैसे बलड भी कर रहा है कि कई लोग को साथ आठ लोग को लगा है प्रसासन से क्या मांग करना चाहेंगे जब आपके घर में उससे दुखत घटना मुन का जब दिहान थो गया अब क्या प्रसासन से आप क्या मा करे या ना करे कल के दिन में ऐसा किसी घर होगा तो आज ऐसे छूट दे देंगे छोड़ देंगे है ना छोटे-छोटे जवान लड़की है बच्चे हैं बुड़े हैं घर में रहते हैं घर घुश के कुछ भी कर देंगे बहु बेटी खीच के ले जाएंगे पावर बढ़ ज करके किसी का गोद उजाड़े है ना तो उन लोग कभी ऐसी होना चीए सब को अंदर करें सब को उम्रा कैद करें हर जो जो मिले हैं पूरे बस्ती के लोग अपना परिचा बताजिए संतोसी साहु उनकी बुआ हुआ हुआ है कि आंदा ऐसा करने मीच की चाहें और बहुत द डिन से लड रहे थे बहुत दिन से मतलब देख रहे थे मौटय जाने दो जाने दो करकी इन लोग सीधे साधे लोग है इधर साहुख बस्ती वाले लोग हैं ना तो उसका फायदा उठाएं मारेंगे अ देंगे आरसे जी मधरेंगे करेंगे करके दिखा धिया और अभी कुछ करेगा नहीं कोई तो फिर तो वो और अजाद हो जाएगा और करेगा क्या करा हिंदू और सर्चर जाएंगे क्या नाम है आपका रिस्ना साउस जो मृतक हैं आप उनके क्या लगत भाई छोटा भाई छोटे भाई यहाँ आप बताएएगा कल का जो घटना हुआ जो जिसको बोल रहें दंगा हो गया तो एक्चुली उसका जो मेन रीजन था उसका काराण क्या था कि सुरू कहां से इसकुल में छट्वी सात्वी के बच्चे नसी में जाकता आपसे ज्ञागडा हुआ तो ना ओव तोस्त दोस्त तो बड़े भाई सामने ना कि बता दिसके ज्ञागडा हो आना मना ओख बड़े भाई हां मोर भाईल काबार मारेस करके सेकाल मोल ठोक दिस तरना ऊगालि दिसके मोल काबार ठोक करके पिर जो काबाडी वाला ने दो महीन होते होला आए ओघी सकेल मार फिर ओहना काच फोड़ेसी ओं करहाथ ला काट दिस छोटे बच्चे का तो मेरी इतने जाथा ओ हो लणका ओख ला काट दिस तना शर फिर वख सात मह और एक जनरी तेला मारुष के मैं बदा हूं गह स्वाव पेखा कर किसना ओला मार दिस भृत मालीज बल्लु व लिए मारीज से फिर अखर बुखर जो हात कर दिस थे ऊफर माहां दिस विकसरा मालीज से पूरा हिंदू समाजला ना गाली दिसो कि पूरा हिंदू समाजला मारू जो उखाड़ लो इस्तेमाल के रिस्तर अउना फिर वहां थोड़ा भाज भाजी हो इसे फिर हम अपन साहू मतलब हिंदू समाज बैठक करें कि यह सब जगड़ा इसकुछ फैदा नहीं है प्रवार ना प्रवार प्लानिक बना लेकि आज मार ना इनको कुछ भी हारत में करके ना अपने छट पर पूरा इट लेकर चब गया थे इट और जो युवत है हमारी इतने वह तलवार वह बैठक करें बल्ली उल्ली धर के घुम रहे थे और चिलाया कि हमारे जो बैठक चालू हुआ जैस्ट चालू हुआ और लोग चिलाया कि तुम्हारे हिंदू को मारे दमें तो आ जाओ बचाने के लिए पिर हम लोग संगठित हो करके चिला रहे थे या कोई अकेला व्यक्ति संगठिक हो कर चिला रहे थे थे कि छोड़ाने के लिए निहत्ता गया कि छोड़ाएंगे स्रिप करके समझाएंगे बात्चित उन लोग ना जूट बोले कि मार रहे करके किसी को भी नहीं मार रहे थे और वो बस्ती पहुंचें से तान च्छत लेना यह टूट बस आना चालो कर दे अप लोग उनके बस्ती मे क्यों गये थे कौन किसको लोग मार रहे थे आप लोग को नहीं मार रहे थे हम लोग को उक्साने के लिए चिलाया सा क्या चिला कि तुम्हारे हिंदू कमारे दम है तो आ जाओ लेकर जाओ बचालो करके न चिला फिर हम लोग दो तिन जने नहीं था मार रहे होंगे साच में महिला करके गई समय भुनिस्वर गय कि बचाने के लिए किक सेकट एक फिर वत जहने मैं सब besonders पिर फ्रोग मेरे भाइक को दन्डे भर ने मारा पर बहुत तैप्स होगे इस दो तिन जन लड़काई से चाकु धर कर जाज़ा ओमार दिस से मेरे जब वो गिर क्या घाया लोके फिर भी जान त्रिस सरफ हम फिर महिला ना तीरत-तीरत मज्जित के सामने लेखे जिस ला कितना दूर था वहां से मज्जित यहां से पेड़ी इतना था अच्छा लगमक सौ म तना आधा घंटाबाद पता चली कितोर भाई बेहुस पड़े करके मुल्त पता चली चेंद पुलिस वालों को आपने शुचना दे के बुलाया था नहीं लोग नहीं लोग नहीं अपने पुलिस को सूचना दिया बैठक कर रहे थे इतने में जगड़ा हो गया और उन में गए नहीं जिसमें बुला यह पुलिस कई करमचारी क्या उनके सब्ट कर कर grouping कर थे कि मारो इनको भूंद कर or सोन जब उसके बाद जब वो मार दिये आप लोग इधर आगे कब पता चला कि उनका देहांत हो गया आधा घंट बाद देहांत नहीं हो था सर पर नहीं आसके बहुसरित सर फिर मैं और पापा गें चार जना फिर मैं उठाक ना तो खास चला तरी से अच्छेन जिन्दा इसे बाराक बात के घटने पुरह है टाइम नहीं पता है कतना भजिस कतना उप पिर ना तो ला उठाक लाओं में सुआयों और पहर रूद घटना तुरान तक एंबॉलेंस आतिस न शर आधा घंटा बाद भार्ष कि अल्जाई से तो हुआ आ बिःस्पान्स अई से तक शुश्वाले का पूलीस को लाग्यों तो तुरान दवा खान अले लाघ्या सकते सो मन लेकिन नेघ्या जीक लैए जिनमाने चेश कि नाख़ा लों गा कितने समय के बाद फिर इंबुलेंस वापस आया और उनको अस्पतार लेकर रहे हैं मेरे भाई को दो घंटा बाद आया सार फोन करने के बाद दो घंटा बाद आया और साजा से दस मिलट का रास्ता है साजा सोला किलोमेटर पर तरसा सई सतरीक सेंगत दस मिलट लगता अब आपके भाई को काफी समय हो गया होगा लडाई चगड़ा हुए दो घंटा बी दिया उसके बाद क्या महल सांत हो गया था या जब मेरे भाई को लाने लाए बर गया है तो महल सांत पूर सब अपना नहीं रहे जाना मनों कुछ होए कि नहीं होए असरी से मोरभाई बस लोग गली में केला बहुस पड़े रहे से उस भीड में केवल आपके ही भाई को केवल चोट लगा बाकी और किसे लगा दस ग्यारा जने को लगा से चोट मोला भी लगे चोट यहां पर लगे है लेकिन वह अतना दरद नहीं है बहुत जने लगे है चोट फोटो दिखा दो सर एक जन चोट लगे है अपने एक पर परिश्य देगा अपने एक पर परिश्य देदे लेकिसना साउ सर मेरा भाई का देहां तो उसको सर न्या मिलना चाहिए जो अपराधि है दो जने फरार है उनको गिरप्ता करने चाहिए सर चेहरे से पहचानता नाम नहीं जानता सर चाहिए क्या मांग करें उनको क्या सजा मिलने चाहिए सर और हमारा ही नहीं पूरा हिंदू समाज करना है गाउं का कि उनको फासी होना पूरा हिंदू समाज का यह है यही फासला है कि उसको फासी होना है है कि हो न तभी ओगाव वो सुरवच्चित रहेगा या फिर हम सुरवच्चित रहे दंगा फिर होंगा जब तक उनको फासने मिले यह दंगा रुखेगा नैंड़ तक उनको फासने नि français दंगा रुखी या फिर दंगा फिर बढ़ी आउ जातना पूलिस मां सपोर्ट करतना उमां तो जाही सर पूलिस वालों का आप पैचानते हो जिन लोगने सपोर्ट जो आप बता रहो आप देखे थे क्या अपने आखों से कि अपने लगाया थे और जो घाया लोग बेमेतरा जिले में जो दंगा हुआ उसके बाद पुलिस बलने पूरा मोर्चा संभाला हुआ है महारे साथ जिले के एसपी मौजूद हैं सर ये बताईए कि क्या पूरा घटन करना करम रहा और आप लोगों को कब इसकी सुचना मिली और महल को सांथ कराने के लाप लोगों ने क्या कदम होता है कि दो बच्चों के बीच में जगड़ा हुआ है जो अलग-अलग संभदाएक है और वह जगड़ा जो है बढ़कर उनकी पेरेंट्स को भी इसमें इन्व करने के लिए उन्होंने रेक्वेस्ट किया है चूंकि बच्चों का मामला था तो उसमें पुलिस इंटर्फेर नहीं किया लेकिन पुलिस यही पर उपस्तित थी और यहां से जब पता चला कि अंदर कुछ मोबलेजेशन हो रहा है तो पुलिस टीम अंदर गई थी और उनक क्लैशस में एक बुनेश्वर साहू नाम का एक लड़का जो 23 साल का है उसकी डेथ हो गई है इसके बाद पुलिस डिप्लाइमेंट किया गया और पोर्स यूस करके प्राउड को स्कैटर किया गया है और डिप्लाइमेंट कंटिन्यू करके आज जो है शांतिपुर्वा कंत भुनेश्वर साहो के परिवार का ये आरोप है कि पुलिस वाले भी इन्हें मारने के लिए उक्सा रहेती दूसरे समुदाय को ये पूर्ण रूप से असत्य है पुलिस अपने डूटी बकू भी निबाई है और डूटी के दोरान सब इंस्पेटर को बहुती गंबीर रू बेमित्रा में जो दंगा हुआ उसके बाद बेमित्रा के करेक्टर हमार साथ मौजूद है क्या पूरा मामला था सर किस बात को लेकर के जड़प होई दो समुदाय को इसे पारम हुई और बड़ो तक गई बड़ों के जाके उन्होंने अपनी दोनों समुदाय के बीच में स का परड़ाम यह हत्या पर आया और उस पर लाइन और की प्राब्ला हुई है कितने मामले को सांथ कराने के लिए आप लोगों ने पूरे प्रसासन ने जब मोर्चा समाल लिया कितने अलग अलग जिलों से यहां पर पुलिस कर्मचारी या दिकारी बुलाए गया है वो कितन संभाग आयोक्तों पर आय जि शाब यहांपर कमांद साबल लिया है और करीब 700 पस पुलिसकर्मी और 55bahn Grac सब्सक्राइब कर दो दिन हुआ काफी कल तना हो था लेकिन आज शुबह के बाद से हम लोगों ने पारी सारी जो स्वांती वेवस्ता है वो इस्ताफिश करने के प्रयास किया है और अभी परतमान में लियंतर में धारा 144 लगा जीए कब तक लागू रहेगी और कभी शुबह जो मिर्तक है उसका हम लोगों ने प्यूनरल करवाया है उसके पस्चात लगातार यहां पर हम लोगों ने समिच्चा कर रहे हैं वहार के लोग आ रहे हैं उनको रोके हुए हैं उसके बाद अभी हम सा संदर में हम पूरी हम समिच्चा करेंगे उसके बाद समिच्चा के परणाम जो निकलेगा कि 44 आगे बढ़ाना है रोकना है कब तक करना है यह सारे चीज़े हैं उसके पस्चात हमने यहां पर जो दोनों समदाय के मुहलों को लोगों का जब इस्टडी किया तो पता चला कि यह काफी आक्रुषित है इसलिए मैंने सोचा है कि यहां पर हमें एक चोटी से पर पुलीस पुस्टेबी का बिस्ताफना करेंगे चोंधी चांधी का इस ताहिरों इस्ताफना करेंगे पूरी नजार रखेंगे पूरी साथ 8 दिन तक हम यहां पर पूरा हमारे मेश्येट ह अपने समर्थकों के साथ पहुँचे लेकिन धारा 144 लागू होने के कारण पुलिस ने उन्हें रास्ते में ही रोग दिया जिसके बाद दीपक ताराचंसा हुआ और उनके समर्थक पुलिस प्रसासन से भिड़ गया आईए आपको दिखाते हैं वो वीडियो अपने समय प्रसाइब आपके अधिकारी इतने उद्द है कि इसी के अंतिम संस्कार में भीचाने के लिए आधा गंका लगाएगा तो रहागो जाएगा जल के हम लोग पंच लश्वी पिली डाल पाएंगे तो चलिए आप में जाना हुआँ िछान जाना हुआईँ चलिए आपके अगिए आपके अश्वी के अद nasriosके अभी ऐना हुआँ अभी खादा, में खेद्वास्वास्व, झार्म्त ख् backend, और्या के लाना हुआँ औरिए ख Noah झाभी ध हाना हुआँ चात खो चात hinaus अर्वाजन तो टृक्षन वाणीज़ा, न रिघर के आरह, झालन वो ही तो! यह दःत demonstration मेकल आज भृक्षन अननान डान्सおおर चत्क ऐसा भृक्क एंगा arrest कि हुख टिया जब हर्टाने मावाथ बाता करमा में टाथ बाता है ले नमादी जी मतना है बाता की सुना बात वो टेनि जोनका है खैस मादा जोन कि की सतुनर सववषी लेका का पलाख्द्ष tratar खान्या पानी बरे तो उलो सही है यह वही स्पॉर्ट है एक्जेक्ट आप खून के निसान देख पाएंगे जहां पर भुनेस्वर साहु की मौत हुई थी और यह वही मस्जीद है पीछे का यहीं पर वो जो मिर्तक के परिवार वाले थे जो जिक्र कर रहे थे कि यहां पर उनकी मौत हुई कुछ लोगों ने मार दिया दूसर समादाय के लोग ने हाला कि हम दूसर समादाय से भी हमने बात करने का प्रास किया लेकिन हमारी बात नहीं हो सकी आप देख रहे थे अंसलतीवारी के साथ परसांत को सवहां की रिपोर्ट स्पर्ष मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल बहतरीन कार्डियोलोजी की सुविधा, एक्सपर्ट डॉक्टर के साथ, साथ ही दे रहा है एम्बुलेंस के लिए टोल्ट्री नमबर की सुविधा, 0.8003091616 स्पर्ष मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल एक एहसास अपने बन का